Ram Navami kab hai 2024 में? राम नवमी पूजा तिथि 2024, राम नवमी पूजा मुहूर्त 2024। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। Ram Navami 2024 में कब है? चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि को हिंदू धर्म की बेहद पुण्य तिथियों में से एक माना जाता है, क्योंकि इस तिथि को ही मर्यादा पुरुषोत्तम कहे जाने वाले भगवान श्री राम का जन्म हुआ था, इसीलिए इस दिन को राम नवमी के रूप में जाना जाता है। इसके साथ ही इस दिन माता दुर्गा के नौवें स्वरूप सिद्धिदात्री की पूजा के साथ ही नवरात्रि का समापन भी होता है। यानी इस दिन आदिशक्ति माता दुर्गा और आदि पुरुष प्रभु श्री राम दोनों का आशीर्वाद इस दिन भक्त पा सकते हैं। 2024 में राम नवमी कब है और इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है? राम नवमी तिथि 2024, साल 2024 में राम नवमी 17 अप्रैल बुधवार के दिन पर रही है। पूजा का शुभ मुहूर्त ग्यारह बजकर चार मिनट से दोपहर एक बजकर इकतीस मिनट तक है। ऐसे में पूजा के लिए कुल दो घंटा पैंतीस मिनट का समय मिलेगा। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र नवमी तिथि सोलह अप्रैल 2024 को दोपहर एक बजकर तेईस मिनट से शुरू होगी और अगले दिन सत्रह अप्रैल की दोपहर तीन बजकर चौदह मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार सत्रह अप्रैल को ही राम नवमी का त्यौहार मनाया जाएगा। इस दिन पूजा आराधना करने का शुभ मुहूर्त क्या है? राम नवमी पूजा मुहूर्त 2024। राम नवमी के दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद प्रभु श्री राम का ध्यान करें और उनकी पूजा अर्चना करें। पंचांग के अनुसार 17 अप्रैल को सुबह ग्यारह बजकर चार मिनट से लेकर दोपहर ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट का समय पूजा के लिए बेहद शुभ है। इस दौरान भगवान राम का ध्यान करना और रामचरितमानस का पाठ कर सकते हैं। इस दिन अगर आप पूजा ना भी कर पाए तो कम से कम 108 बार राम नाम का जाप करें। ऐसा आपको शुभ परिणाम की प्राप्ति हो सकती है।
Ram Navami का महत्व। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि को भगवान श्री राम का जन्म हुआ था, इसलिए ही इस तिथि को Ram Navami कहा जाता है। भगवान श्री राम ने अपने चरित्र, प्रजा के प्रति अपनी निष्ठा, वचनों को निभाने के दृढ़ संकल्प और मर्यादित रहकर पुरुषोत्तम का दर्जा पाया था। इसीलिए भगवान राम आदि पुरुष भी कहे जाते हैं। राम भक्तों के लिए इस दिन का खास महत्व है। ऐसी मान्यता है कि Ram Navami के दिन राम नाम जपने, रामायण का पाठ करने से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। धार्मिक मान्यता है कि Ram Navami के दिन प्रभु राम की पूजा करने से व्यक्ति के हर दुख दर्द दूर हो जाते हैं और भगवान राम का आशीर्वाद मिलता है। Ram Navami पर करें इस मंत्र का जाप। Ram Navami के दिन राम रक्षा मंत्र ओम ह्रीं श्रीं क्लीं राम चंद्राय श्री नमः का जाप करना बहुत शुभ माना जाता है। मान्यता है कि इससे प्रभु राम के विशेष आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। एक बार फिर से बता दें, इस बार 2024 में Ram Navami जो है वो 17 अप्रैल को मनाया जाएगा। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching.